नमस्कार। हमारे बहुत से शिक्षक साथियों के लिए एक सुनहरा मौका, एक अवसर के रूप में ये शासनादेश आया है 14 नवंबर 2022 को, जो कि निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा प्रेषित है। सेवा में प्राचार्य उप शिक्षा निदेशक, जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान, समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। यानी ये शासनादेश जो है वो सभी उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में पहुंचा है। हमारे जनपद में भी हमारे जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय द्वारा इसको प्रेषित किया गया है। और इसके बाद इसमें देखिए नीचे लिखा हुआ है विषय। आखिर इस शासनादेश का विषय क्या है? तो विषय है षष्ठम राज्य स्तरीय कहानी सुनाने की प्रतियोगिता के संबंध में। महोदय, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में विद्यार्थियों को कम उम्र में सही को करने के महत्व को सिखाने और नैतिक निर्णय लेने के लिए तार्किक ढांचा देने की बात कही गई है। बच्चों को अपने जीवन का संचालन करने में नैतिक मूल्यों को अपनाने के लिए सक्षम बनाने, नैतिक मुद्दों पर तर्क गढ़ने, निर्णय लेने और सभी कार्यों में नैतिक आचरण अपनाने में सक्षम बनाने पर जोर दिया गया है। इससे प्रारंभिक स्तर से ही बच्चे सही करने हेतु प्रेरित हो सकेंगे। साथ ही बच्चों में संवैधानिक एवं नैतिक मूल्यों यथा देश प्रेम, सहिष्णुता, सेवा, अहिंसा, स्वच्छता, सत्य, विविधता, लैंगिक संवेदनशीलता, बुजुर्गों के लिए सम्मान, पर्यावरण संरक्षण, श्रम, श्रमशीलता के प्रति सम्मान, शिष्टाचार, धैर्य, क्षमा, सहानुभूति, करुणा, देशभक्ति आदि गुणों को विकसित किया जा सकेगा। उक्त के परिप्रेक्ष्य में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा वर्ष 2022-23 में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर एक भारत श्रेष्ठ भारत की संकल्पना के संदर्भ में भारतीय लोक कथाएँ थीम पर, भारतीय लोक कथाएँ थीम पर षष्ठम राज्य स्तरीय कहानी सुनाने की प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। इसका उद्देश्य भारत की विविधता को समझने एवं अपनी समृद्ध विरासत, संस्कृत रीति रिवाजों, परंपराओं आदि की समझ विकसित करना है, जिसमें लोक कथाओं की विशिष्ट भूमिका होती है। क्षेत्र विशेष में प्रचलित दंत कथाओं के रूप में जनश्रुति आधारित कथाओं को लोक कथाएँ कहा जाता है। लोक कथाएँ सांस्कृतिक विरासत को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित करने का सशक्त माध्यम रही हैं, परंतु वर्तमान समय में तकनीकी के बढ़ते प्रयोग के कारण लोक कथाएँ सुनाने की परंपरा धीरे धीरे कम होती जा रही है। षष्ठम राज्य स्तरीय कहानी सुनाने की प्रतियोगिता में प्रतिभागी को भारत के किसी भी प्रदेश, उत्तर प्रदेश के किसी भी क्षेत्र की साहसिक, मनोरंजक, नीतिपरक, कर्म फलक लोक कथाओं में से एक लोक कथा प्रस्तुत करनी होगी। यह प्रतियोगिता प्राथमिक, उच्च प्राथमिक दोनों स्तर के शिक्षकों के लिए होगी। प्रतियोगिता का प्रारूप निम्नवत है। प्रतियोगिता के स्तर, प्रतियोगिता दो स्तरों में आयोजित की जाएगी। जनपद स्तरीय प्रतियोगिता, राज्य स्तरीय प्रतियोगिता। प्रतियोगिता में प्रस्तुत की जाने वाली कहानी हेतु मानदंड, इनको आप ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि यदि हमको समय मिलता है तो हम इन प्रकरणों पे या इन मानदंडों से संबंधित कहानियों को आपकी हेल्प के लिए बनाकर वीडियो बनाना वीडियो बनाकर अपलोड भी करेंगे। जैसे कि साहसिक कहानी, सॉरी, साहसिक लोक कथाएँ, मनोरंजक लोक कथाएँ, नीतिपरक लोक कथाएँ, कर्म फलक लोक कथाएँ, मूल्यपरक लोक कथाएँ। तो ये मानक होने चाहिए आपकी कहानी के, ठीक है। और मैं पूरा प्रयास करूँगी कि ये जो इसमें पांच मानक दिए हैं, इन पांचों मानक पर कहानी का निर्माण कर अपने चैनल पर अपलोड कर सकूँ। और साथियों, ये जो शासनादेश है ये पूरे प्रदेश स्तर का शासनादेश है। साथियों, इस शासनादेश को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध लिंक से प्राप्त कर सकते हैं।
और देखिए, ये शासनादेश जो है इसको हमारे जनपद स्तर पर एटा और कासगंज जनपद स्तर पर इस तरह से हमारे जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी और प्राचार्य उप शिक्षा निदेशक महोदय ने 18/11/2022 को प्रेषित किया है, जो कि ये 14 को आया था। और इसके अंतर्गत इनके जो दिशा निर्देश हैं वो आप इस पीडीएफ से देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा यदि हम इसको पढ़ने बैठ गए। तो ये हमारे जनपद स्तर पर ये जो प्रतियोगिता होगी वो 29 नवंबर 2022 को होगी।